नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तो आज हम बनाएंगे बची हुई ब्रेड में से ब्रेड मंचुरियन तो एकदम इजी और एकदम जल्दी से बनने वाली रेसेपी है तो मैंने यहाँ पर बची हुई ब्रेड को इस शेप में कट कर लिया है तो मैंने यहाँ पे थोड़ा बटर लिया है आप चाहे तो ओइल या घी का इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ पे और जितने भी कट किये हुए ब्रेड के पिसी से उन सब को हम लो फ्लेम पे अच्छे से सेख लेंगे लो फ्लेम पे सेखने से यहाँ पे हमारे ब्रेड एकदम कुरकुरी हो जाएगी ब्रेड को सेखने से ब्रेड का टेक्स्चर जो हमें बाजार में रस्क मिलते हैं उसके चैसा लगेगा देखिए इस तरह से हमें सेख लेना है ब्रेड को एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं ब्रेड यहाँ पे तो अभी ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक टेबल स्पून ओईल में एक छोटी इसी प्याज कट करके ले ली है आप चाहे तो यहाँ पे लहसुन अदरग की पेश्ट भी डाल सकते है प्याज थोड़ी सी पक चाहे उसके बाद मैंने यहाँ पे आथा केप्सिकम डाला है आप चाहे तो यहाँ कौन का इस्तमाल कर सकते हैं, ब्रोकली का इस्तमाल कर सकते हैं और गाजर भी डाल सकते हैं तो थोड़ी से मैंने स्प्रिंग ओनियन डाला है, दो टेबल स्पून जीतना सोया सोस और एक टेबल स्पून टोमेटो केचप आप अपने स्वाद के अनुसार से यहाँ पे सोस कम या ज्यादा कर सकते हैं और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा पानी डाल कर हम सोस का टेक्स्चर अच्छे से यहाँ पे हम पका लेंगे तो बस तयार है यहाँ पे हमें बहुत पानी नहीं डालना है तो हमने जो ब्रेड से की है वो हम इसमें डाल देंगे और मसाले में ब्रेड को अच्छे से मिक्स कर लेंगे सच मानिय दोस्तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है इसका टेस्ट एकदम यमी लगता है और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आता है तो आपके घर में कभी भी बची हुई ब्रेड हो तो उसे फेकने से पहले ये वीडियो ज़रूर से देखिए तयार हैं यहाँ पे हमारी ब्रेड की एक नई और यमी रेसिपी तो ज़रूर से ये ट्राइ कीजिएगा मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई थैंक्स पूर वोचिंग